हेलो स्टुडेंट आई दिरिप कुमाज फ्रम SS एजूकिशनल इंस्टिटूट आज हम कॉंप्प्यूटर ग्राफिक्स में 3D टांस्फोर्मेशन के अंदर आज हम स्केलिंग की बात करेंगे इस से पहले हमने जो वीजिए बनाई थी उसमें ने टांस्लेशन की बात की थी द हमारे 3D में स्केलिंग होता है but the key difference is that 3D plane also include the z-axis along with the x and y-axis उसमें केवाल दो ही एक्सिस थे x and y इसमें हमारा एक एक्सिस और इंक्लूड हो जाता है that is called z-axis so in scaling we can expand or compress scaling हम क्या करते हैं express कर सकते और compress कर सकते हैं expand मतलब उसको जो भी size हमारा image जो भी object हम उसके size को या तो compress कर सकते हैं या फिर उसको बढ़ा सकते हैं घड़ा सकते हैं size of any object we can apply scaling on the object by multiplying the coordinate with the scaling factor हम इसमें क्या करते हैं because इसका जैसे कि अब तक हमने जो किया जैसे कि बात करें 2D की जहां मैंने 2D बनाया हुआ है इन 2D में हमारा यह figure है इस स्केलिंग हो गया scaling में हमने x dash is called to x into sx लिया that means क्या है कि जो sx जो हमारी scaling factors है x is the original value of x coordinate x axis की x original new value of x x ठीच जब scaling होने का new value आएगी that is called x dash और जो y की value नहीं आएगी that is a y dash वन जो लिया हमने homogeneous के लिए लिए ठीक है but एक scaling के अंदर एक concept है जब आगे जब हम इसको जैसे-जैसे scaling बताएंगे तो उस concept बताएंगे इसमें क्या similarities है इसके अंदर जो यह homogeneous और non homogeneous का जो fundus क्या है थोड़ा सा आगया के discuss करेंगे इसमें सब्सक्राइब माली जैसे 2D के अंदर हमारा दो axis थी हमारी x axis और y axis पर जो हमारी हमने scaling factors निकाल यहां पर क्या करेंगे x y and z के according देखेंगे यहां पर हमारे के image है यह में 3D मेंज है इसको हमने क्या करेंगे इंक्रीज किया है ठीक है इंक्रीज करने के बाद हमारा scaling करीगे हमने इसकी increase करने के बाद scaling factors के जो होंगे वह मालीचे s is equal to s x s y and s z that means x के scaling factor y का and z का ठीक है तीनों के अंदर हमाई increasing जो हुआ है dimensions का हमने वह सारे factors ले लिए ठीक है और 2D की तरह ही जैसे इसमें new coordinate जो निकल के आते है हमारे same इसके अंदर ही देखे 3D के अंदर भी x dash is equal to x is the original rectangle और s x जो है हमारा जो है यह हमारा scaling factor है scale होके जो original का scaling factor के साथ multiply हो गया है ठीक है same y dash यह new coordinate है इसके साथ y के scaling factor के multiply करती है z dash के साथ z dash में z के scaling factor के multiply को one of one जो हमने लिया है यह homogeneous के लिया है ठीक है हिए। है कि हाँ सोगा है so here we can use represent the scaling factor y किसलिए हमने s x sy and s z को फेक्तर सब्लेबर ए ठीक है s x वह यह किसके x-axis के लिए यह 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 वाइकसिस के लिए जाड़ यह एकसिस के लिए जए ज़से ज़से ज़सेट एकसिस के लिए ठीक है अब यहाँ भी हमने जो किया हमने इंक्रीमेंट किया है ठीक है ओके इनकेस अगर हम डिक्रीमेंट करेंगे ना तो जो यह वैलू SX की चितने भी स्केलिंट आएंगे हमारे ठीक है ना बट हमें इससे कोई फर्मिन बढ़ता माइनिस में प्लस में जो हमारी जो आगे चलके मैट्रिस मल्टिपिलिक्शन की जो हमारी रो मैट्रिक्स और कॉलम मेजर जो हम बनाएंगे उसमें जाब वैलू रखेंगे न तो आपको मिल जाएगा ठीक है हम एक इस्टेंडर फॉर्मेट के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं इसमें अब बात करते हैं कि मालीच यह इसके लिए और SX, SY, SZ जो लेज दन वन है तो हमारा जो है अब्जेक्ट डिक्रीज होगा ठीक है तो इसमें हमारा अब्जेक्ट जो है इंक्रीज है तैनिस SX, SY, SZ इस ग्रेटर दन वन ठीक यहां तक आप समझीए और नेक्स बात करते हैं मालीच जो है हमारे वो X, Y और Z है ठीक, Scaling Factor for X-Axis जो हमारा वो SX है, Scaling Factor for Y जो हमारा वो SY है, Scaling Factor for Z हमारा SZ है ठीक New Coordinate after Scaling हमारे जो बनेंगे वो X-Dash, Y-Dash and Z-Dash है ठीक So, we can represent the 3D Scaling in the form of equation that is X-Dash is equal to X.SX, Y-Dash is equal to Y.SY and Z-Dash is equal to Z.SZ Okay, 1 is equal to 1, ठीक देखे, जैसा कि पहले हमने Transformation Techniques में क्या था, Translation में क्या, Rotation में क्या Same हम इसमें भी Scaling में भी ऐसे ही करेंगे, इसमें हम दोनों ही निकालेंगे Matrix Multiplication Form में निकालेंगे हम इसको, Row Measure और Column Measure दोनों में निकालेंगे देखे, Row Measure में हर एक के साथ हमने बताया था कि Row Measure में क्या होता है जो P-S is equal to P.S, ठीक है ना, जो .S है यह Translation में T था, Rotation में R था और Scaling में S है, ठीक है ना, Reflection में R होगा, Sharing में S होगा, ठीक है न, सो हम बात करें Scaling तो P.S है, ठीक, और अब भी जैसी हम Column की बात करेंगे, तो Column में S पहले आ जाएगा और P जो है वो बात में आएगा उसमें S.P हो जाएगा, ठीक, तो यहां पर बात करेंगे, P' देखिए, X' Y' और Z' और 1, ठीक, इसकल टू, X, Y, Z, 1, यह P की वैल्यू, यह दी, P की वैल्यू, डॉट S, S यह हमारे Scaling Factor है, ठीक है, अब Scaling Factor निकाल लेते हैं, तो अपने आपी हम इसमें रखके, फर्मुले में, आंसर माने कर जाए, ठीक है, ठीक है, जब मैं बात करें, रो मेजर की, तो जो ओरिजिनल वैल्यू है, वो रो वाइस चलेगी, ठीक है, इस तरीके से, रो वाइस ठीक है, ठीक है, अब X, Z में X की वैल्यू कितनी है, SX, यह लिख दिए हमने, X डैस में Y की पैल्यू, है यह नहीं, 0, Z भी नहीं, 0, 1 भी नहीं, 0, Y डैस में X, नहीं है, 0, Y डैस में Y, Yes, SY है, ठीक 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 है साथ यह रख दिया इसकी multiply multiply S की इसके साथ कर दी तो same value के से जोड़ते हैं इसके साथ फिर यह और फिर इनको अलग अलग जोड के लिख देते हैं ठीक ना देखे X के साथ multiply SX है Y Z 1 सब की 00 सब को जोड़ेंगे यह आ जाएगा फिर इसके साथ X 0 है Y की S Y के साथ करेंगे तो य लिए गया जिया जेड की देखे देखे में ऑन की वन की साथ या ठीक है तो इसकी वैलू जो आएंगी यह दो तीन टेखे चेज एक दो तीन वैलू है यही वैलू है सेम ठीक है कॉलम मेजर में हम क्या करते हैं कोलम मे절 में बताया था भी मैंने आपको यह डोट पी हो जाएगी ठीक ना उसके बाद देखे के कोलम मे절 में कॉलम के वेलू एस और डॉट पी ओरिजनल वैल्यू यह न्यू वैल्यू जया थीना उसके बाद देखे यहां पर भी हमने क्या करेंगे आपर column wise column origin लेंगे x, y, z and 1 इस तरीके से और यहाँ पर हमारे new coordinates लाएंगे आप s x में x y 0 है z 0 है 1 0 सेम सब लगाएंगे एक चीज़ देखिए यहाँ पर क्या है factor में कि row measure और column measure दोनों में देखिए दोनों में जो matrix आईए हमारी वो same आईए देखिए दोनों में same आईए है so on the behalf of this condition we can say that scaling के विदाउट और विद किसके अगर हम homogeneous करें या न करें केवल scaling के अंदर ठीक है scaling के अंदर only दोनों ही condition में हमारी without और विद दोनों ही condition में scaling के अंदर only for scaling बार बार करें हमां से यह scaling factor सेम आएगा ठीक है ना जैसे 2D के अंदर अगर हम scaling factor नहीं यूज करते हैं नहीं यूज करें तो जो हमारी value होगी p प्लस t होगी अगर without इस यह जो हमारा homogeneous form अगर हम homogeneous form को use नहीं करते हैं तो p प्लस t होगी और हर एक coordinate के लिए अलगलग value होती चले जाएंगी हगी ठीक है ना तो इसीलिए हम क्या करते हैं हमोजीनिस को इसील लेकर आते हैं वेषिस सारे के सारी जो हमें value मिलेगी वह multiplication form में मिलेगी ठीक है तो पी-डॉट्टी हो जाता है यह homogeneous का फायदा है कि हमें सारी की सारी जो वैलु है हो multiplication form में मिलेगी ठीक है तो बट scaling अंदर ऐसा नहीं scaling जो आप without scaling करें sorry without homogeneous करें चाहें with homogeneous करें दोनों में इसकी value same ही मिलेगी ठीक है तो आई थिंक आप लोगों के 3D स्केलिंग समझे में आ गई होगी स्केलिंग में वही तवारा रिकाल कर देते हैं कि कोई भी साइस की स्केल करने से यह तो प्यों से इनक्रीज कर रहे हैं या फिर उसे और इस से डिक्रीज कर रहे है यह चलिए थैंक यू